भाई मेरा नाम है विकास और आप देख रहे हैं भाई मेरा यूट्यूब चैनल। तो भाई जैसे कि आप लोगों को पता है हमारे पास ये दो कार हैं अभी, एक ही kia की seltos जिसको भाई अभी फरवरी में ग्यारह फरवरी को एक साल हो जाएगा, और भाई ये हमारी honda की अमेज जिसको अभी दो साल कंप्लीट हो चुके हैं अक्टूबर में। तो भाई इनका अभी इनके बारे में बात करते हैं, जैसे मतलब आपको पता है टाइम के हिसाब से बहुत सारे चेंजेस वगैरह होते रहते हैं, तो आज उसी के बारे में बात करने वाले हैं और बताते हैं आपको कि मतलब जैसे कि अभी इन्होंने फीचर्स वगैरह में क्या क्या अपग्रेड लाया है, क्या क्या मतलब बेस वेरिएंट से अपर वेरिएंट के मतलब बेस वेरिएंट में क्या क्या फीचर्स दिए जाते हैं और आजकल की कारों में बेस वेरिएंट में कौन कौन से फीचर आते हैं, तो भाई उनके बारे में बात करने वाले। तो आज हमारा मेन टॉपिक होने वाला है भाई लाइट्स। तो भाई जैसा कि आप लोगों को पता है कंपैरिजन में कि क्या होता है भाई, सबसे मेन चीज़ अगर हम नाइट में ड्राइव करते हैं तो हमें लाइट चाहिए होती है, जो कि भाई लाइट का बहुत फोकस रहता है कि मतलब हमको रोड वगैरह पे जैसे इस टाइम पे अभी मौसम थोड़ा इस टाइप का है, तो भाई बहुत दिक्कत होती है कि कोहरे पर, जैसे अभी तो नॉर्मल है मौसम, कुछ दिन बाद कोहरा पड़ेगा और मतलब ठंड पड़ेगी तो उस टाइम भाई देखने में बहुत दिक्कत होती है। मैक्सिमम एक्सीडेंट सिर्फ इसी वजह से होते हैं कि उनको रोड पर मतलब विजिबिलिटी कम हो जाती है, तो मतलब दिखता नहीं है, तो इस वजह से मैक्सिमम एक्सीडेंट होते हैं। तो भाई लाइट मतलब अच्छी तरह एकदम हाई फोकस वाली अच्छी लाइट होना कार में सबसे ज़्यादा मतलब कंपलसरी है। तो भाई आज हम देखने वाले हैं कि हमारी मतलब honda अमेज की लाइट्स सबसे ज़्यादा बेटर है या इसकी kia seltos की। तो भाई अभी तो मतलब जैसे कि आ, क्या होता है कि मतलब इसमें आप देख सकते हैं इसमें ये बेस वेरिएंट से ऊपर का वेरिएंट है, तो भाई इसमें इस तरह का ही हेलोजन हेडलैम्प देखने के लिए मिल जाता है, जो कि भाई मतलब इसकी चारों तरफ की हाउसिंग होती है, ये मतलब लाइट को एक साथ रिफ्लेक्ट करके मतलब ये देख देख सकते हैं आप छोटे से बड़ी तरफ दिखाया जा रहा है। तो भाई ये मतलब एकदम वाइडली इसको पूरा फैलाता है लाइट को। अभी भाई प्रोजेक्टर में क्या होता है, प्रोजेक्टर में आप देखिए इसमें ये प्रोजेक्टर दिए गए हमारी kia seltos, ये एस टी के वेरिएंट है इसका। तो भाई इसमें क्या होता है आप देखिए ये इसका प्रोजेक्टर सामने का फ्रंट का, इसके अंदर इसमें लाइट्स पड़ी हुई जो कि हेलोजन है। तो भाई इसका क्या होता है ये मतलब सीधा आगे तक जाता है, एकदम डायरेक्ट फोकस होता है, मतलब जिस भी ऑब्जेक्ट पे हम फोकस करना चाहते हैं इसका उस पर फोकस पड़ता है डायरेक्ट। कार्स के जो अपर वेरिएंट्स होते हैं ना उनमें क्या होता है, उनमें हेलोजन प्रोजेक्टर की जगह पे उनमें एलईडी लाइट्स दी जाती है, जो कि भाई मतलब फोक वगैरह में बिल्कुल एकदम मतलब वो मज़ा नहीं रहता उसमें कि मतलब फोक वगैरह में भी अच्छे से दिखाई दे। भाई एलईडी लाइट्स ठीक है, बट वो इस चीज़ के लिए नहीं है ना कि मतलब जैसे कि अभी हमें इसको क्या करना है कि अभी हमें इसको फोक में लेके निकलना है, तो भाई आ, मतलब सामने खड़े होके नहीं दिखते ना। अब मेन चीज़ पड़ता है फ़र्क इस शीशे से, इस शीशे के अंदर से जब बैठ के देखते हैं ना तो भाई तब विजिबिलिटी आनी चाहिए, ना कि मतलब ऐसे ऐसे भाई मतलब हम टॉर्च से भी देख लेंगे, बट मेन चीज़ ये है कि क्या नाम कि सब शीशे के हम कार के अंदर बैठे होते हैं, हमें शीशे के थ्रू जब दिखाई देता है भाई वो होती है मेन विजिबिलिटी। तो भाई अभी जैसे इसका ये है यहाँ पर दिया हुआ है भाई, अगर यही लाइट इसकी यहाँ पर ऊपर की साइड होती ना तो भाई बहुत मतलब सच बता रहे एकदम बढ़िया थ्रो होता है इसका और बहुत मतलब ज़बरदस्त रहता। अभी इसका क्या है, इसका इस कार के हिसाब से अभी जैसे ये इंडिकेटर्स वगैरह ये ऊपर कर देते, हर इसकी लाइट्स ये नीचे कर देते, तो भाई मतलब इतना अच्छा थ्रो नहीं रहता इसका कि भाई ड्राइव मतलब सीट की सीट पे जहाँ पे बैठते हैं उसकी पोजिशनिंग के हिसाब से लाइट को हमेशा रखना चाहिए भाई। तो ये ऐसा कुछ था। अभी इसमें एक खास फीचर और आता है, मेरे एक फ्रेंड की कार थी मारुति की अर्टिगा Z D I plus, तो भाई उन्होंने क्या किया मतलब fully car automatic keyless entry वगैरह सब कुछ था उसमें। तो उन्होंने क्या किया कि उस वो लेके गए अपनी कार को और गलती से उन्होंने क्या किया, कार की हेडलाइट्स ऑन छोड़ दी और पूरी कार बंद करके लॉक कर दी। तो भाई क्या हुआ, उसकी हेडलाइट्स जलती रह गई। मैं आपको थोड़ी सी क्लिप उसकी डाल दूंगा कि वो हेडलाइट्स कैसे जलती रही। और उसके बाद भाई मतलब बैटरी उसने पूरी हेडलाइट ने बैटरी चूज ली। अब क्या हुआ कि जैसे आजकल की कारें हैं एडवांस फीचर के साथ आती है, जैसे कि मेरे ये honda की अमेज है भाई, इसमें अभी मैं आपको दिखाता हूँ इसमें क्या है फीचर कि भाई इससे यहाँ से इससे इसकी हेडलाइट्स ऑन कर दी हैं, ठीक है। अभी देखना आप लोग, ये देखो हेडलाइट्स ऑन है इसकी। अभी मैं यहाँ पे बैठ के इसको करूँगा यहाँ से लॉक, देखना लॉक कर दी। अभी देखना आप कुछ देर तक भाई हेडलाइट्स हो गई ऑफ ऑटोमेटिकली, मतलब अब ये बैटरी को बिल्कुल भी कंज्यूम नहीं करेगी। अभी क्या होता है मतलब और कारों में क्या दिया जाता है कि मतलब हेडलाइट्स ऑन कर, कर दी, कार लॉक कर दी, जैसे महिंद्रा की स्कॉर्पियो उसमें बहुत ज़्यादा ये मतलब चीज़ें हुई हैं, और मारुति सुजुकी की अर्टिगा है तो भाई उसमें भी ये चीज़ें बहुत ज़्यादा हमने देखी हैं। मैं बाहर से कहीं से कहीं भी जा रहा हूँ अंधेरे में और मैं बाहर से अभी आया लौट के, तो भाई क्या होगा कि मतलब मुझे बस आके और बस मतलब अंधेरे मुझे सामने का कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है, तो मुझे क्या करना होगा, बस आके आपके सामने करके दिखाता हूँ भाई। इस कार को मतलब इस अनलॉक वाले बटन को दबाना पड़ेगा, इसकी हेडलाइट्स वगैरह ऑन हो जाएंगी फिर से अपने आप ही। तो और भाई ऐसा भी नहीं कि ऑन होने के बाद भी जलती रहती हैं लगातार, ये कुछ उतने ही टाइम के बाद में मतलब पंद्रह से बीस सेकंड के बाद में ऑटोमेटिकली बंद हो जाएंगी कि आपके पास टाइम है, देखो बंद हो गई कि आप पंद्रह सेकंड में कार के पास आके और कार में बैठ के और अपना मतलब कहीं भी आ जा सकते हैं, मतलब इतना टाइम है आपके पास कार को सर्च करने का। तो अभी उसके बारे में बात करते हैं और अभी यही चीज़ चेक करते हैं इसमें हमारी kia वाली में कि इसमें ये चीज़ दी गई है या नहीं है, बाकी मतलब अदर कारों की तरह इसमें भी दिया गया है। तो भाई अभी इसको अनलॉक करते हैं, क्योंकि अभी आपने देखा होगा आप सुनी कि ऑटोमेटिकली लॉक हो गई, तो अनलॉक करेंगे फिर से लाइट्स ऑन हो जाएंगी। तो भाई काफ़ी ज़्यादा अच्छा फीचर लगा हमें इसका honda का। अभी बारी है kia seltos में यही फीचर चेक करने की, इसमें वो उस तरह से लाइट्स ऑन ऑफ होती हैं या नहीं। तो भाई यहाँ से इसको लाइट्स को करते हैं ऑन, भाई लाइट्स फुल्ली ऑन हो गई हैं।
तो भाई देख सकते हैं आप लोग लाइट्स इसकी ऑन हो गई हैं और हेडलाइट ऑन नहीं हुई है। भाई इसके हेडलाइट्स को भी ऑन करके आते हैं, फिर देखते हैं। तो इसकी हेडलाइट को ऑन करने के लिए हमें क्या करना पड़ा कि हमें इसमें चाबी को लगा के एक बार इसके इग्निशन को ऑन करना पड़ा, तब भाई इसकी हेडलाइट्स ऑन हुई हैं, आप देख सकते हैं। तो भाई ऐसी कुछ हेडलाइट्स हैं इसकी, नीचे फॉग लैम्प भी इसकी ऑन हो चुकी हैं। तो भाई अभी हम क्या करते हैं, अभी इसको करते हैं लॉक यहाँ से। तो भाई इसको कर दिया है लॉक। अभी देखते हैं कि इसकी हेडलाइट्स ऑफ होती हैं या नहीं। भाई ये तो तुरंत ही ऑफ हो गई। भाई ये भी इसका भी मतलब बहुत सही फीचर है यार, मतलब कि कार को मतलब कार को लॉक करते ही और उसके मतलब पाँच छः सेकंड भी नहीं हुए और कार मतलब हेडलाइट्स ऑफ हो गई। भाई ये भी मतलब क्यों पता है अभी ये क्या है, ये फुल्ली इलेक्ट्रिक कारें हैं, तो इनमें क्या होता है, इनमें बैटरी कंजम्पशन कंटिन्यू लगा रहता है। भाई एक यहाँ पर इंडिकेटर, ये लाइट, ये रेड कलर यहाँ पर आप लोग देख रहे होंगे, ये जलती रहती है बार बार, रात और दिनों ये जलती रहती है। और उसके बाद अभी इसको करते हैं क्या नाम, अनलॉक। अनलॉक करने के बाद देखते हैं ये इसमें लाइट्स जलती हैं या नहीं। तो भाई इसको अनलॉक किया और इसकी लाइट्स जल गई। और भाई ऐसा ही सेम इसकी रियर लाइट्स के साथ होता है। तो भाई इनको अभी बंद कर देते हैं। तो कुछ रियर से आता है, ये इनकी रियर लाइट्स हैं जो कि मतलब दूर से काफ़ी ज़्यादा सही दिखाई देती हैं। लोग क्या करते हैं, इनको स्मोक वगैरह करवा लेते हैं, लेकिन उसमें फिर मतलब इतना क्लियर विजिबिलिटी नहीं रहती है स्मोक वगैरह करवाने में। जैसे इसका बिल्कुल रेड लाइट है, अभी इसका क्या है, इसकी साइडों से ये कुछ कुछ स्मोक रहती है लाइट्स, तो भाई इनके ऐसा कुछ डिफरेंस रहता है। और भाई मतलब जैसे ये फीचर ये मतलब बाहर की कंपनियाँ डाल रही हैं, जैसे कि honda है, kia है और, और भी कारें हैं भाई ये डाल रही हैं, तो भाई ये हमारे इंडिया में भी इस टाइप के फीचर्स लाने चाहिए जो कि मतलब बैटरी वगैरह मतलब कभी भी बाई चांस कोई गलती से भूल गया, कोई, कोई थोड़ा ज़्यादा हमारे जैसे पापा हैं, चाचा हैं, वो लोग हैं, वो लोग मतलब इतना ज़्यादा ध्यान नहीं देते इन फीचर्स वगैरह पे कि मतलब क्या करना है क्या नहीं करना। तो भाई क्या होता है वो मतलब ऐसे तो कार ले जाके और फिर फंस जाएंगे भाई कहीं बाहर। तो ये फीचर्स भाई डालने बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो भाई यहीं तक थी हमारी वीडियो। और भाई आप लोगों को हमारी ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी भाई कमेंट करके और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें बताएं। भाई ये इन्फॉर्मेशन आपके थोड़े से भी काम आई हो तो भाई हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और videos को लाइक कीजिए। भाई आपको ऐसी और इन्फॉर्मेटिव videos हम आगे के टाइम पर देते रहेंगे। भाई तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद भाई, थैंक यू सो मच।